हमने सीखा। एक, बहुपद ax का वर्ग धन bx धन c घात दो का एक चर का बहुपद है, जहां a, b, c वास्तविक संख्याएं और a शून्य नहीं है। इसे द्विघाती बहुपद कहते हैं। इस द्विघाती बहुपद को शून्य के बराबर रखने पर यह समीकरण ax का वर्ग धन bx धन c बराबर शून्य बन जाता है। चूंकि समीकरण में एक ही चर है और चर की अधिकतम घात दो है, अतः इसे एक चर का द्विघात समीकरण कहते हैं। दो, द्विघात समीकरण को वर्ग समीकरण भी कहते हैं। तीन, चर x में किसी द्विघात समीकरण का मानक रूप ax का वर्ग धन bx धन c बराबर शून्य है, जहां a, b, c वास्तविक संख्याएं तथा a का मान शून्य नहीं है। चार, ax का वर्ग धन bx धन c बराबर शून्य के रूप के द्विघात समीकरण के दो ही मूल होते हैं। पाँच, एक चर x में द्विघात समीकरण के मूल गुणन खंडन से तथा द्विघात समीकरण के सूत्र x बराबर ऋण b धन ऋण वर्गमूल में b का वर्ग ऋण चार ए सी पूरे के बटे दो ए में a b c के मान रखकर भी x के मान प्राप्त किए जा सकते हैं। छः, किसी द्विघात समीकरण के मूल अल्फा व बीटा हो तब वह द्विघात समीकरण चर x में x का वर्ग ऋण कोष्टक में अल्फा धन बीटा गुणित x धन अल्फा गुणित बीटा बराबर शून्य होता है। यहाँ कोई भी चर y, z आदि ले सकते हैं। सात, यदि वर्ग समीकरण ax का वर्ग धन bx धन c बराबर शून्य के मूल अल्फा व बीटा हो तो उनके मूलों एवं गुणांकों में निम्नलिखित संबंध होता है। मूलों का योगफल अल्फा धन बीटा बराबर ऋण b बटे ए तथा मूलों का गुणनफल अल्फा गुणित बीटा बराबर c बटे ए होता है। आठ, द्विघात समीकरण के सूत्र में कैपिटल D बराबर b का वर्ग ऋण चार ए सी विभेदक है, जिससे हम मूलों की प्रकृति के बारे में जान पाते हैं। नौ, जब कैपिटल D बराबर b का वर्ग ऋण चार ए सी शून्य से बड़ा हो, अर्थात कैपिटल D का मान धनात्मक हो, तो वर्ग समीकरण के दोनों मूल वास्तविक व असमान होते हैं। दस, जब कैपिटल D बराबर b वर्ग ऋण चार ए सी बराबर शून्य, अर्थात कैपिटल D का मान शून्य हो, तो वर्ग समीकरण के दोनों मूल वास्तविक और समान होते हैं। ग्यारह, जब कैपिटल D बराबर b का वर्ग ऋण चार ए सी शून्य से छोटा हो, अर्थात कैपिटल D का मान ऋणात्मक हो, तो वर्ग समीकरण के दोनों मूल काल्पनिक और असमान होते हैं।